दोक्टर सुनील करपेजी के सानिध्य में साई वाबा की महिमा को आत्मसाथ कर आध्यात्निक जीवन जीने की कला सीखें देखिए साई वाणी आस्था भजन पर प्रति दिन प्रातह साथ बीज बजे आस्था पर प्रतिक रविवार प्रातह आठ बीज बजे संपर्ख सूत्र 9604050607 साई तेरे चरणों में कोटी प्रणा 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 शर्ण मेलेलों साई प्रभो शर्ण मेलेलों साई प्रभो शर्ण मेलेलों साई प्रभो शर्ण मेलेलों साई प्रभो जोड चाहता हूँ बहुत सारी चीज़ ऐसी है जो हमें करनी चाहिए, इसलिए कहते हैं कबिर महराज, करनी बिन कथनी कथे, करनी बिन कथनी कथे, गुरुपद लहे ना सोय, बातों के पकवान से धीरा नहीं कोई, मतलब सिर्फ कहने से पेट नहीं भरता, और सिर्फ पकवान की बाते करने से भूक नहीं मिटती, अपने जीवन में यही कारे आप सबको करना है, साइब बबा अपने जीवन में कहते है यही कारे आप करो आप अपने जीवन में कारेक्षम बनो आज का गुरु मंत्र है प्रारंब करो और जारी रखो प्रारंब करना है और जारी रखना है इसी विचार धारा के साथ ये बात मैं आपसे कहने जा रहा हूँ मैं फिर से कहूंगा वो आए और आकर चले गए मौन रहे और कुछ कहे गए जो था दिन बाटे ही बढ़ गया जल उठे दिये और अंदेरा जट गया साइवानी का प्रारंब क्या है कैसे साइवानी का प्रारंब एक गुरु अपने शिष्य के साथ हमेशा रहता था और रहता था तो देखता था कि वो उसको जो गुरु का उंट था उसको संभलने का काम वो शिष्य करता था बहुत साल हुए जब उंट को संभल रहा था तो एक दिन उसको एक गाव से वो रात को जा रहे थे और एक सराय के पास रुके और उन्होंने रात को वो शिश बहुत ठका था तो उसने क्या किया अपने उनको बांदा ही नहीं और वैसी अल्ला के नाम पे बोलके क्योंकि गुरु हमेशा कहते थे कि अल्ला के उपर छोड़ दो भगवान के उपर छोड़ दो भगवान सब खैल करेंगे हम नहीं कहते हैं साइब अबावा हमारा सब खैल करेंगे और कभी-कभी हम कुछ हमारी नयतिक करते वे जो होते देनेंदीन करते वे जो होते उसको भूल जाते है जैसे कि meditation करना है, ध्यान करना है साधना करनी है, exercise करनी है यह बाते हम भूल जाते है भाई और भेनो इस बात को याद रखना यह बहुत महत्पूर्ण कृती है मैं कहना चाहता हूँ आपको इन बातों के उपर कौन सी बात आप ठीक से समझी कि जैसे ही उनको रात के उसनों बांदा नहीं और क्या बोला? उसने बोला हे मालिक, हे अल्ला, हे भगवान मेरे उनका खैल करना मेरे उनका खैल करना मेरे उनका खैल करना और ऐसे तीम बार बोला और वो सो गया शिश्चा और गुरु दोनों सुबह सुबह उठे सुबह सुबह जैसे उठे उन्होंने देखा कि क्या देखा उन्होंने क्या देखा ये बात उन्होंने देखी कि ये बात भाव महत्पुर्न है, क्या देखा, कि उंट है नहीं, अब उंट है नहीं तो परिशान हो गए, अब जैसे परिशान हो गए, उनको समझ में आया, उंट कहां गया, तो गुरु ने पुछा अपने सिस से, अरे रात को तुने उंट बांदा नहीं था, उन्हों ने क अब आप मुझे घुसे से मत देखना, क्योंकि आप ही कहते हैं, भगवान के उपर छोड़ दो, तो गुरु बोला, अरे भगवान के उपर छोड़ देना पगले, लेकिन उनको तो तुने खुटी से बांदा तो चाहिए था, अपने हाथ से बढ़िया, दूसरा कोई भाग जाएगा, कर्म करो कर्म, इसलिए मैंने कहा था, कबीर महाराज का जो शुरू का दोहा बताया, कि सिर्फ बात करने से पंक्वान के नाम लेने से पेट भरेगा, अब यहां इतने सारे मित्र बैठे हैं, मैं कहूंगा, तुम गुलाब जाम खाओ, तुम रबडी खाओ तुम मिठाईया खाओ, तुम फल फूल खाओ, तुम अच्छे तरह से सेब खाओ, और बहुत कैसे लगे फल, तो आपका पेट थोड़ी बिरने आले, जब तक मैं आपको खाने को फल नहीं दूंगा, तब तक आपका पेट भरेगा क्या, नहीं भरेगा, उसी प्रकार, अपना नईतिक कार्य जो है, प्रधान कार्य जो है, वो करने के बगर हम कही भी नहीं कुछ भी नहीं कर सकते, आज का साहिवानी का संदेश पहला बोध जो है, आप ठीक से समझ लेना, ये बोध कथा है, मैं इसलिए कहना चाहता हूँ, कि आप अपने जीवन में हर बोध हमारा जीवन बदल सकते हैं और एक जनम मिला तो पूरे सदी को बदल सकते हैं, उसलिए गौतम बुद्ध ने कहा था, जिस दिन जागे उस दिन सवेरा और आप अदिप अभावा, ये बहुत बड़ी और बहुत महत पूर्न विचारधारा है भाईयो, आपको भूलना नही है, ये स्टोरी आपके जीवन में बदलाव लाने के लिए, आपके जीवन में कारे लाने के लिए है, और आपको कुछ चकाने के लिए, बदलाने के लिए है, मैं फिर से कहूंगा, बहुत विश्वास के साथ कहता हूँ, एक बार गुरु नानक साब एक गाव में महमान थे और उस गाव में एक सेठ धनीचन था बहुत सेठ बड़ा सेठ अमीर सेठ था और उस सेठ जब बैठा गुरुनानक साब के पास आया आशिरवाद लिया और कहा आप इतने ज्यानी है महान है भगवान है आप मुझे आशिरवाद दे और मैं आपकी सेवा करना चाहता हूँ जो आप चाहेंगे मैं देदाना चाहता हूँ मेरे पास आपने दिया हुआ भगवान दिया हुआ बहुत कुछ है तो गुरुनानक साब उसकी तरफ देखते और हसते और कहते देखे के अपने जेब से सोटीछी स्वी निकालते और बोलते हैं यह रख तेरे पास और याद रख मरने के बाद उसको तेरे मरने के बाद यह मुझे लवटा दे तो उसको शुरू में समझ में नहाता है वह तो बहुत धून में होता है अपनी पैसे की मस्ती की धून में अंकार होता है उसको तो फ़र उसको समझ में नहीं आता है लेकिन थोड़े समय के बाद उसको समझ में आता है कि गुरुनानक साब कितनी बड़ी बात बोले है और फिर वो उसके आग खुल जाते रहो कहता है आप बोलेंगे तो मैं आपकी मेरी जान दे दूँगा लेकिन मरने के बाद मैं यह सुई कैसे दे पाऊंगा क्योंकि मैं तो मर जाऊंगा तो गुरुनानक साब उसकी तरफ देखे हसते और बोलते अभी सुई वापस देदे मेरा काम हो गया तो जान गया ना कि तो जीत दौलत के उपर घमन कर रहा है यह तेरे को मरने के बाद लेके नहीं जाना है इसके दो अर्थ है भाई और बेहनों आप अपने जियों में जियो पैसा कमाओ जरूर कमाओ नाम कमाओ लेकिन सिर्फ उसी के पीछे मत भागो मैं नहीं कहता कि गरीबी में रहो मर्सरीज में जाना है ना जरूर जाओ मर्सरीज बहुत बड़ी चीज है लेकिन मर्सरीज में ही जाना है ऐसा मत सोचो जैसे आप अभी यहाँ पूने से लेके मुंबई तक आपको जाना है और आपके पास ट्रेन है बस है, मरसरीज है, कई आपको अगर मरसरीज में जाना है, बैटने को मिल गए तो छोड़ो मत, लेकिन मरसरीज में ही जाना है, इस बात तो तै मत करो इसी भी चीज का घमन मत करो मैं आज की कहानिया बता थे समय आप सबको पूछने वाला हूँ, आप क्या बोद ले रहे हूँ, क्योंकि मुझे जो संदेश देना है, वो संदेश साही बाबा का संदेश है, शेरडी में साही बाबा के पास हजारों करोडों लोग आते थे, गरीब आते थे आमीर आते थे, बाबा किसी का फरक नहीं करते थे, बाबा सिर्फ देखते थे कि ये मेरा कितना नाम स्वरन कर रहा है, मेरे लिए कितना भज रहा है, मेरे नाम का कितनी बार वो जिक्र कर रहा है, और सच में वो मुझे पवित्रता के साथ मेरे चर्णों में आया है के नहीं आया है क्योंकि एक बात रखना दिखावे वाले बहुत लोग है करने वाले बहुत कम लोग है और मैं दिखावे वालों पर नहीं काम करने वालों पर भरसा करता हूँ दस बाते बोलने से अच्छ है दो बाते करो आप अपने जीवन में देखो बहुत सारी बाते करने वाले लोग आपको मिलेंगे लेकिन भावार्त समझो जो आपने लिए करता है न अच्छे एक छोटा सा भी काम वो आपने लिए महत पूर्ण होता है यही तो जीवन है इसे को तो हम जीवन कहते है बहुत सारी चीज़े हैं हमें करने के लिए एक छोटी सी कहानी मैं बताना चाहता हूँ भगवान राम को तो आप सब जानते है सिता मयार राम और लक्षिमन वनवास के लिए निकले अपने पिता जी का जो आशिरवात जो शब्द दिया था वो पूरा करने के लिए बाद में उनको पता चला कि उनके पिता जी नहीं रहेंगे वो मरने वाले है और उनका आंत-समया आया है तो भी राम ने अपना ठैसला नहीं बदला राम चलते गए राम वापस आ सकते थे तो तो राम अपने संक्भ तोड़के वापस आ सकते थे, लेकिन राम एक कारे पर निकले थे अपने जीवन में भी अपना एक कारे होता है अपने कभी-कभी घरवाले बोलते हैं बेटा पढ़ने को मजज़ा भार, हमें बहुत प्यार है अरे क्या होता है प्यार, अपना करते हुए आपको हरे को करना है, साहिब बाबा यही कहते हैं, आप जहां भी है, वहां रहो, पुजा करो, भक्ती करो, लेकिन आपना करते हुए पहले करो, मेरी साहिवानी आपको कार्या में लेके आने के लिए है, मेरी साहिवानी आपके जीवन में बदलाव लाने के लिए है, और मेरी साइवानी ध्यान धारना के साथ आपने जीवन में करांती करने के लिए है मैं ये बाते आपसे इतना हग से क्यों कह रहा हूँ क्यों मैं ये संदेश आपको दिन तक पोचाने के लिए दिन रात प्रयास कर रहा हूँ आप शायद समझ में नहीं आएगा आपको लेकिन मैं फिर से कहना चाहता हूँ अभी फिसले दो मेने से मैं लगातार लोगों से जुड़ा हूँ कितने सारे देश विदेश से लोग जुड़ रहे हैं और साही वानी के प्रादम में जब से हुआ है तब से वो मुझसे कह रहे हैं कि सुनिर जी बहुत अच्छा लग रहा है और काम मैं तो करी रहा हूँ लेकिन आपको भी मेरे साथ आना है मेरे साथ चलना है विश्वा से भाई और भेनो ग्रांती एक दिन में नहीं होती लेकिन एक दिन जरूर हो जाती है कुछ-ْكुछ बाते हैं जो मैं आपको फिर से कहने की कोशिश करता हूं तो मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि आप सब को अपने अपने उंड को बानना है अभी ठीक से समझो हर स्टोरी का मतलब अपने अपने उंड को बानना मतलब क्या? भगवान बरोसेज छोड़ना है क्या नहीं छोड़ना है लोग कहावत से और मज़ाग में कहते हैं कि इस टूजब जब भारत आया था आट नो मेंने भारत में गुबा इसकौन के टेंपल में जाके उन्हेंने खिचली खाई और उदर अमेरिका में जाके बोला कि सच में भगवान है इस पर मेरा भरोसा है क्योंकि भारत का पूरा राम भरोसे चल रहा है इसमें मज़ा बुड़ा है हमारे देश का लेकिन याद रखना कोई भी चीज अगर सिस्टेमेटिक नहीं होती न एक बात याद रखो डिसिप्लिन है सातत्य है तो असामन्य कारे भी आप अदमी कर सकता है लेकिन भहुत कुषाग रहे भहुत टवाइन है लेकिन डिसिप्लिन नहीं है न बड़ा आदमी भी मुर्चा जा सकता है एक बीज में अंकूरने की शक्ती है लेकिन उसको जब तक जमीन नहीं मिलेगी, पानी नहीं मिलेगा, सुरज की किरने नहीं मिलेगी, तब तक कैसा उस काम कुराएगा और छोटा पेड़ को तो बकरी भी खा सकती, अगर वही पेड़ बड़ा हो गया, तो उसको हाती भी नहीं गिरा सकता अपने ही कारे का वैसे ही है एक दिन में कारे नहीं बनेगा लेकिन एक दिन जरूर बनेगा कुछ-कुछ बाते फिर-फिर से आएगे आपको लगेगा लेकिन मैं इसलिए बोलना चाहता हूँ कि मैं मेरी मुद्दों से अडिगू मैं मेरी बातों से अडिगू देखो मैं फिर से कहना चाहता हूँ शब्द शायद मेरे इदर उदर हो सकते भाई और भेनो लेकिन उसका जो बोध है और जिसका अर्थ है वो आपको समझना है दुसरी कहानी मैंने बताई कि गमन मत करना जब सराय ने जब उसने उन्द को बांदा ने उन्द भाग गया इदर उदर भाग गया तो उसका मालिक भी घुस्सा होगा है क्योंकि वो भी कहते थे कि अल्ला के उपर छोड़ दो बहगोन के उपर छोड़ दो लगversion भगवान फिर मदद में क्यों ने आए अगर आप कारे करोगे तो आपको फल मिलेगा सिर्फ भल की लालसा मत करो फल के पीछे मत भगो कि मुझे मिलेगा के नहीं मिलेगा के नहीं मिलेगा अब सिर्फ करते रहो अपनी मेनत और उसका अशिरवात सब कुछ possible है आज ही आपको संकल्ब को तै करना है अगर आप बच्पन में गलती कर चुके हो और वही गलती बार-बार दवरा रहे हो तो आप मुर्क है अगर आप वो गलती अभी भी कर रहे हो जैसे आप बाद में पहले खैनी खाते थे और अभी भी खैनी खाने लगे तो गलती है खैनी गलत है जिस दिन समयने जिस दिन खैनी को छोड़ दो गलती है सबसे होते हो बच्पाना होता है लेकिन जब आभी समझदारी में आप पर साही वानी सुनने के बाद साही क्रिया करने के बाद साही बाबा का नाम लेने के बाद ध्यान धारना करने के बाद अगर आप गलतिया करोगे तो फिर वो गलति है समझ आने के बाद कभी बे समझी बाते नहीं करनी चाहिए मैं विश्वास देना चाहता हूँ आज आपको क्रिया शिल बढ़ो गमन मत करो क्योंकि सुई भी उपर नहीं लेके जा सकते तीसरी और महतपुर्ण बात है कि क्रिया कैसी करनी है इसके उपर मैं हर चीज में अभी बोलना शुरू कर रहा हूँ उसका मैं दूसरा अंख बताने वाला हूँ और वह अंख है मन को कैसे प्रसंद रखे देखो सच्ची सोच और सकरात्मक सोच आदमी को बहुत कुछ सिखाती है सकरात्मक सोच रखनी चाहिए जैसे आप एक पॉजिटिव एटिटूड से भरे रहते हो ना तो पूरी दुनिया पॉजिटिव हो जाती है लेकिन जैसे आप negative attitude से भुरे रहते हो ना तो पूरी डुनिया negative attitude में चली जाती है जैसे आपका मिन चाहता है ना वैसे ही सब कुछ होता है अगर आपको सब fresh दिख रहा है ना तो सब fresh है अगर आपको कबी-कबी दिक्कत है आता है, आप देख लो मैं एक बात बहुत महतपूर ने यहां कहूंगा जो आपकी जीवन में आज से आपको अपलाय करनी है और वो है हर दिन अपने शरीर को आदा घंटा पसीन आने तक एक्सरसाइस करना है आपको कोई भी गुम्रल है ने दौपकी सिर्फ एक बात मैं हाट के मरिश को कहना चाहूंगा अभी मैंने जैसे बोला और तुरंक आपके एक्सरसाइस के मत लगो थोड़ी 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 एक्सरसाइस को बढ़ाओ क्योंकि हमने आज हाथ में कारे लिया है साइवानी.org मेरे विश्व के सभी मेरे भाई भेन अपना अपना प्रोड़क्ट लेके अपने वेबसाइट से जूर सकते है साइवानी.org में आप आओगे अपने प्रोड़क्ट को रखोगे वो प्रोड़क्ट हम जब पूरे विश्व से लोग उसको खरी देंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह से मुनाफ़ा होगा और आप अपनी तरक्की करोगे. मैंने ये क्रिया दी आपको चाहे वो गाव में खेतों में काम करने वाली मेरी भेनों, मेरे छोटेशे शेहर में काम करने वाला छोटा प्रोडक्शन करने वाला मेरा भाई हो उसकी वो स्पेशलिटी हो सकती है हमारा देश गरिब कभी नहीं था अंग्रे जाने के पहले हमारे भारत देश में सोनी की चिडिया कहते थे क्यों कहते थे, क्योंकि हमारी धाका की मलमल तब भारत एक बंगला देश और पाकिस्तान भारत पुरा एक था, तो बड़ा हिंदुस्तान देश था, अभी ठीक है कोई बात नहीं, अलग-अलग देश हो गए, लेकिन अभी भी हमारा देश बहुत बड़ा देश है, क्योंकि जब हम देखते है कन्या कुमारी से लेके कश्मीर तक, इतने फैले होए देश में अलग-अलग कला कुसरी है, आज भी आप देखो, राजस्तानी लोग जो जिस तरह से फरनीचर बरते हैं, उनके जैसा कोई नहीं कर सकता, आज हमारे यूपी में जैसे कारागिर है, यूप प्यूपी से लेके हर चीज़ को बनाने वाले वो दूसरे जगह पे नहीं देखे है मैंने, आज में हमारे मद्य प्रदेश में जितनी की देवताओं के पूजा करने वाले पंडित और ग्यानी लोग है, वो आज तक मैंने कहीं नहीं देखे, आज में साउथ में जो विज् अगर हम देखे जाएंगे तो हर एक छेत्र में अलग अलग चीज़े है, महिसूर का जो अगर हम देखेंगे, हर देश में, हर कोने कोने से हमारे भारत देश में विवित्ता है, इस विवित्ता के साथ हमें जुड़ना है और हम सब साहिवानी.org बाबा ने जो प्लैटफॉ अगर इस देश की तरक्की करनी है, तो हमें हाथ को काम देना पड़ेगा, हमारे विचारों को ताकत देनी पड़ेगी, और मेरे भाई भारत की जो सबसे बड़ी शक्ति है, युवा शक्ति, आज भी जपान में आप जाओगे, उसको बुड़ो का देश कहा जाए, क्योंकि वहाँ जवान लोग कम है, लड़के कम है, बच्चे कम है, क्योंकि वहाँ, हमारी यहाँ इतनी population नहीं है, हमारे देश म आपके पास जो भी ज्ञान है, हाँ, यह होगा है, प्रोड़क की बात तो ज्ञान की भी बात कर सकता हूँ, जो आर्टीस्ट है, वो भी हम से आके जूर सकते हैं, कला के माद्यम से जूर सकते हैं, और इसी से हम क्रांती करेंगे, उसको हम कहना चाहते हैं, साइवानी क्रां झाल